शनिवार को हिमाचल प्रदेश ग्रामेड वेंक करमचारी संग वो हिमाचल प्रदेश ग्रामेड वेंक आफिसर्स ओर्गनाइजेशन ने हमीरपूर में प्रेस कॉन्फरेंस करी प्रेस कॉन्फरेंस के दोरान हिमाचल प्रदेश ग्रामेड वेंक आफिसर्स ओर्गनाइजेशन के उपध्यक्ष अन के ननदा ने कहा कि बेंक चैरमें शतीश चावला ने All India ग्रामेड वेंक आफिसर्स ओर्गनाइजेशन के निता DC शर्मा को आव वैधानिक तरीके से सेवा निवरित कर दिया उन्होंने कहा कि यदि DC शर्मा की बाहली ना की गई तो संग 20 नुवंबर से आंदोलन शुरू करेगा दीवी हिमाचल वैव टीवी को जानकारी देते हुए उपाद्यक्ष N.K. नंदा ने कहा सरकार वित्मंत्राले तुरंत प्रभाव से ओर्डर जारी करे स्तीश कमार चावला को सस्पेंड करने के इसके अगेंस्ट कारवाई करने के और DC शर्मा जी का जो पैनल्टी दी गई है उसको अभी लंब निरस्ट किया जाए उनकी जो नौकरी है वो बहाल की जाए अगर ऐसा नहीं किया गया तो बैंक आंदोलन की राह पकड़ेगा उसके अनुसार सबसे पहले हम सोंबार से रिंड देना बंद कर रहे हैं रिंड का आवंटर नहीं होगा साथ तारिक साथ दिसंबर से सभी हिमाचल परदेश के सांसदों के घर या कारे लए के बाहर हिमाचल परदेश में ही अमरण अंशन शुरू किया जाएगा 13 दिसंबर को हर्ताल की जाएगी और एक जनवरी 2018 से दिवे हिमाचल वेब टीवी के लिए हमीरपूर से सनी पठानिया की रिपोर्ट